इस पॉइंट आप याद रखेंगे कि शुरुवात जो होती है किसी भी तरीके के प्रैसिटिपेशन की प्रैसिटिपेशन जानी इन चारो चीजों कि इन चारो चीजों की जो षुरुवात होती है वह याँ तो आइस क्रिश्टल के रूप में होती है या तो स्नोफलेक्स के रूप में नीचे आते आते अब यद Оп चling करता है कि जो आस क्रिश्टल इसका मतलब समझ गयोंगे तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं रेइन इन चारों में यही मिलेगी कि स्नोफ्लेक के रूप में या आइस क्रिश्टल के रूप में पानी क्लाउट से गरना शुरू होता है तो बेसिकली सबसे पहले यही बात हुई कि जैसे ही आइस क्रिश्टल ऊपर से गरना शुरू हुए हम समझ लेते हैं कि यह आइस क्रिश्टल है और जब यह नीचे ड्रॉप हो रहे हैं तो इन्हें बीच में होट एर कॉलम मिला यानि कि जो रस्ते में एर जो इसे मिली जमीन जमीन तक आते आते वह एर का temperature comparatively hotter है तो गरम होने की वज़ा से यह आइस क्रिश्टल जो ऊपर से शुरू हुए है वो यहाँ पर पिखलना शुरू हो जाएंगे और नीचे आते आते जमीन पर वह वाटर डॉपलेट ही रह जाएंगे इस केस में जो हमें बारिश मिलती है उसे हम basically rain ही कहते है जैसा कि मैंने कहा था कि पहली लाइन यहीं मिलेगी आपको चारू definitions में तो यहाँ पर अभी दो बार यह प्रोसेस हुआ है पहले क्या हुआ कि पहले अगेन हम देख लेते हैं कि वाटर डॉपलेट्स की जगह आइस क्रिस्टल बादलों से गिरे अब ए थिक हाट एयर कॉलम उन्हें मिला अब क्यों कि हम जानते है कि पानी उपर से गिरता है लगबख 7-8 km उपर से गिरता है तो रस्ते में उन्हें तो उन्हें लगबख 4-5 km अगर हाट एयर कॉलम मिल जाता है लेकिन उसके नीचे जो एयर कॉलम है वो comparatively ठंदा है तो यहाँ पर आते आते तो वह मेल्ट हो गया लेकिन जब वापस इस एयर कॉलम के अंदर वह वाटर ड्रॉप्स आती हैं तो वह दुबारा से आइस क्रिश्टल में और जब जी आइस क्रिश्टल धरती पर गिरता है तो उस तरीके की रेन को हम स्लीट कहते हैं हेल और स्लीट में एर कॉलम मिला था लेकिन हेल में थोड़ा थिन होट एर कॉलम होता है जानी कि जो थंड़ा एर कॉलम है वह ज्यादा मुटा ही का है तो हम फिर से इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं तो जैसे जैसे वह थंड़ी एर कॉलम के अंदर घुसते हैं वह दुबारा से जमने सुरू हो जाते हैं इसके साथ साथ जो बचा कुचा वाटर होता है वो भी उन आइस क्रिस्टल के ऊपर जमना सुरू हो जाता है जिसकी वज़ाए से यह और बिगर साइज में कनवर्ट हो जाते हैं उस तरीके की रेन को हम कहते हैं हेल जैसे की हिंदी में हम कहते हैं ओले गिरने शूरू हो जाते हैं अब बात करते हैं स्नो की स्नोफलेक्स लीव दी क्लाउड एंड रीज दी अर्ट सरफेस लाइक स्नोफलेक्स अब यहां पर स्नोफलेक ही This type of recidivation is called snowboard.